आज मैं आपको दुनिया की सबसे आसान eye makeup करके दिखाने वाली हूँ, वो भी विदाउट कट क्रीज। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि बहुत ही जल्दी हमारी वन के की फैमिली कंप्लीट होने वाली है, इसलिए बोल रही हूँ जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। सो सबसे पहले कंसीलर अप्लाई करना है कोई सी भी ब्रांड की, बट अगर गर्मियों के सीजन में कर रहे हो makeup तो अच्छी कंसीलर अप्लाई करना, और अगर ठंड की सीज़न में कर रहे हो तो अच्छे से स्किन को प्रेप कर लीजिएगा। देन एक कॉम्पैक्ट या फिर लूज़ पाउडर से सेट करना बहुत ही ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो क्रीजेस छोड़ने लगेगी और eye makeup बहुत ही बुरा लगेगा। अंडर आइज़ पर भी मैं इसको सेट कर ले रही हूँ। उसके बाद मैं अपनी आईब्रो फिल कर चुकी हूँ अभी आई शेडो पाउडर की हेल्प से। कैसे किया है वो आपको मेरी बाकी videos पर भी देखने को मिल जाएगी। देन एक स्टिकी टेप अप्लाई किया है आउटर साइड पर ताकि makeup मेरी शार्प लगे।
ताकि eye
उसके बाद अपनी ट्रांजिशन एरिया जो होती है वहाँ से लेकर ये आउटर भी पर मैं एक कलर अप्लाई करने वाली हूँ, जो कि है एक लाइट ब्राउन कलर, क्योंकि हम जब भी अपने ट्रांजिशन पर कलर अप्लाई करते हैं तो थोड़ी लाइट कलर ही अप्लाई करते हैं। ये मैंने लाइट ब्राउन कलर लिया और आउटर साइड पर इस तरह से भी शेप में मैं अप्लाई कर रही हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद धीरे धीरे मैं इसको ऊपर के साइड ब्लेंड करते हुए जा रही हूँ और इसी तरह से आप लोगों को भी सर्कुलर मोशन पर ब्लेंड करते हुए जाना है और अच्छे से ब्लेंड करना बहुत ही ज़रूरी होता है eye makeup पर। सबसे आसान eye makeup दिखा रही हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा कलर्स की यूज़ नहीं करूँगी। तो कुछ इस तरह से आईज़ आपकी नज़र आने वाली है और ये Evergreen eye makeup है। उसके बाद मैं ब्लैक कलर ले रही हूँ, जस्ट उसको अपनी आउटर भी एरिया पर अप्लाई करूँगी। ये Evergreen eye makeup है, यानी कि आप किसी भी आउटफिट के साथ इस eye makeup को कैरी करके जा सकते हो। बहुत ही ईजी है और बिल्कुल भी टाइम टेकन नहीं है। तो देख सकते हो आउटर भी पर इस तरह से कलर अप्लाई कीजिएगा। बट एक बात का खास ख्याल रखना है कि जिस ब्रश पर आप ब्लैक कलर पिक कर रहे हो उस ब्रश पर आप ब्राउन कलर कभी भी पिक मत कीजिएगा अच्छे से, या तो फिर ब्रश को साफ़ कर लो, उसके बाद ही आप ब्राउन कलर या फिर ट्रांजिशन कलर जो भी आपकी दूसरी कलर होगी ना उसको आप ले सकते हो, अदरवाइज़ पूरी eye makeup ख़राब हो जाएगी और आप पांडा लगने लगोगे। देन इसी ब्लैक कलर को मैं थोड़ी सी और डेप्थ क्रिएट करने के लिए क्रीज लाइन एरिया तक लेकर जा रही हूँ। भी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपकी आईज़ पर अच्छी खासी डेप्थ है ना तो फिर आप ये नहीं कर सकते हो, ये ये चीज़ आप स्किप कर सकते हो क्रीज लाइन वाली, बट आउटर भी पर अप्लाई करना ही है। देन इसकी जो एजेस है ना इसको मैं रिमूव कर रही हूँ, अच्छे से मर्ज कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है दोबारा से ब्राउन कलर की आई शेडो। मैंने जो ब्राउन कलर पहले ब्रश पर पिक किया था ना उसी ब्रश पर मैं इसको पिक करके अच्छे से दोनों कलर्स के बीच की जो एजेस है उसको रिमूव कर रही हूँ। अभी मैं ले रही हूँ एक वाइट कलर की आई शेडो, आप क्रीम कलर की आई शेडो भी ले सकते हो, अदरवाइज़ आप कट क्रीज भी ड्रॉ कर सकते हो। बट मैं यहाँ पर बिल्कुल सॉफ्ट eye makeup करने वाली हूँ, इसलिए कट क्रीज ड्रॉ नहीं कर रही हूँ। आप चाहो तो कट क्रीज भी ड्रॉ कर सकते हो, बिल्कुल सेम ही लुक मिलेगा आपको। तो इस तरह से करने के बाद मैंने लिया है एक येलोइश गोल्डन टाइप की, ये मेरे पास सिमर सेट थी, आपके पास मेटेलिक शेड है तो आप मेटेलिक भी ले सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
उसको आपको इनर कॉर्नर से ही अप्लाई करना है और क्रीज लाइन से ऊपर लेकर बिल्कुल भी मत जाइएगा, नहीं तो eye makeup की आपकी कोई सेफ ही नज़र नहीं आएगी और eye makeup भी बहुत ख़राब लगने वाला है। तो दोनों आंखों पर आपको इसी तरह से कर लेना है। देन इसकी जो एजेस है उसको ब्लैक कलर के आई शेडो के साथ ब्लेंड कर लेना, जिससे कि बहुत ही अच्छा एक इफेक्ट आएगा, बिल्कुल हार्श लाइन नज़र नहीं आएंगी। देन मैंने जो मेरी स्टिकी टेप थी ना उसको मैंने रिमूव नहीं किया क्योंकि आईलाइनर की शेप भी उससे अच्छी आ जाती है, इसलिए मैं उसी के ऊपर ही डायरेक्टली मैं आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ, ताकि मैं जब भी स्टिकी टेप अभी रिमूव करूँगी ना तो वो बिल्कुल शार्प लाइन आएगी, मुझे साइड से फिर कोई भी माइसेलर वाटर की हेल्प से उसको क्लीन नहीं करना पड़ेगा। देख रहे हो कितना शार्प लुक आ गया और साथ ही पसीना भी बहुत हो रहा था। तो इस तरह से कुछ eye makeup आपकी दिखने वाली है। देन मैं अपनी लोअर लेसेस पर भी, ओ सॉरी लोअर लेस लाइन पर भी मैं काजल यानी कि जेल लाइनर जो थी मैंने अप्लाई किया था उसको ही अप्लाई किया है। इसको ब्लेंड कर रही हूँ मैं लाइट ब्राउन कलर के आई शेडो के साथ जो मैंने ट्रांजिशन पर अप्लाई किया था। ब्राउ बोन को हाईलाइट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और फिर मैं इस तरह से ब्राउ बोन हाईलाइट कर रही हूँ एक फैन ब्रश की हेल्प से, आप पेंसिल ब्रश की हेल्प से भी कर सकते हो। मस्करा अप्लाई कीजिएगा, ये कंपलसरी है, अगर आप फॉल्स लेसेस नहीं अप्लाई करते हो तो भी और करते हो तो भी। फॉल्स लेसेस मैंने अप्लाई कर लिया है। वीडियो अगर पसंद आई हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करके मेरी वन के सब्सक्राइबर पूरी कर दो। थैंक यू सो मच इतने दूर तक वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।